हरिओम कुमार, विद्यापति धाम बिहार से। आप पूछ रहे हैं कि क्या सूक्ष्म जीवों में भी आत्मा होती है? सामान्य दिनचर्या में हमारे द्वारा ऐसे अनंत सूक्ष्म जीवों की हत्या हो जाती है, जैसे दही खाने से, चलने से, बैठने से आदि। तो क्या हमें उनकी हत्या का पाप लगता है? कृपया बताएँ। देखिए, दो तरह की बात है। हमारे यहाँ किसी की जब मृत्यु होती है तो ये माना जाता है कि दोष किसका है। तो जो मृत्यु के देवता हैं, उनका अगर दोष माना जाए तो कोई कार्य नहीं हो सकेगा। पूर्व काल में पुराण में ये वर्णन आया है कि यमराज के दूत जब लोगों के प्राण का हरण करने के लिए आते थे तो उनकी बड़ी निंदा होती थी कि ये हमको मार रहे हैं। और उनको मन में भी यही बात आ जाती थी कि हमको मार रहा मा, मार रहे हैं इसलिए इनको हमारी हत्या का पाप लगेगा। तो इस बात का विचार हुआ यमराज के दूत यमराज के पास गए और उन्होंने कहा कि महाराज अब हम आपकी सेवा करने में समर्थ नहीं हैं क्योंकि हम तो आपके लिए काम कर रहे हैं लेकिन हमको हत्या का पाप लग रहा है। इसलिए हम ये कार्य अब नहीं करेंगे। तब फिर यमराज जी को अपना काम चालू रखने के लिए ये व्यवस्था बनानी पड़ी कि किसी न किसी बहाने से किसी की मौत होती है। तो अब कोई मृत्यु देवता को दोष नहीं देता। लोगों से पूछो कि उनकी मृत्यु हो गई तो वो बताएँगे हाँ हो गई। कैसे हुई? तो कोई ना कोई बहाना बताएँगे। कोई कहेगा बुखार आ गया था, कोई कहेगा हृदयाघात हो गया था, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा। तो अब बहाने से मौत हो रही है। रोग को कारण बता दिया जाता है। पोस्टमार्टम भी होता है तो उसमें भी किसी रोग को कारण बताया जाता है कि इनके कारण, इस कारण से मृत्यु हो गई। तो अब मृत्यु को उनके जो दूत हैं उनको ना तो गौ हत्या का पाप लगता है और ना तो उसका उलाहना मिलता है। अब जहाँ तक बात आपकी है कि हम जब जीवन यापन करते हैं तो चलने से, बैठने से, हंसने से, सांस लेने से सब में जीव हत्या तो हो ही रही है। सूक्ष्म जीवों की हत्या हो जाती है। ये बात बिल्कुल सही है और इसीलिए हमारे यहाँ पंच महायज्ञ बताए गए हैं।
पंच महायज्ञ इति श्रुते है। वो पंच महायज्ञ इसलिए हैं कि हमारा जीवन चले, इसके लिए निश्चित रूप से जीव हत्या होती है। बिना जीव हत्या के हमारा जीवन आगे नहीं बढ़ सकता। सांस भी हम लेंगे तो हमारी गर्म सांस से जाने कितने सूक्ष्म जीवाणु नष्ट हो जाते हैं। इसीलिए जैन मुनि सांस के सामने भी एक कपड़ा लगाए रहते हैं कि कम से कम हत्या तो हो जाएगी, लेकिन कम से कम हो, उसको भी कम करने का प्रयास करते हैं। गाड़ी से नहीं चलते हैं कि टायर, चार टायर चलेंगे तो उसके नीचे ज़्यादा होगा, इसलिए पैदल चलते हैं ताकि दो पैरों से जितना हो सके बचत हो जाए। तो हिंसा तो होती है और उस हिंसा को टालने का कोई तरीका नहीं है, क्योंकि हर व्यक्ति को अपना जीवन तो धारण करना ही है। तो ऐसी परिस्थिति में प्रायश्चित बताया गया है कि जितना आपसे दोष पाप हो रहा है उसका प्रतिदिन प्रायश्चित करते चलिए। इसीलिए किसी भी सदगृहस्थ को जो सनातन धर्म में आ, मानता है उसके लिए पंचमहायज्ञ बताए गए हैं। तो पांच तरह से हमारे जीवन में हिंसा होती है और पांच यज्ञ करने से उनका प्रायश्चित प्रतिदिन होता चला जाता है। तो जो व्यक्ति पंचमहायज्ञ करता है उसको जो उसके जीवन निर्वाह के लिए अनिवार्य रूप से होने वाली हिंसा है उसके पाप से मुक्ति मिल जाती है, बचत हो जाती है। तो आप इस बात को जान लीजिए, पाप तो लगता है और उसका प्रायश्चित पंचमहायज्ञों से होता है। उसका जीवन में अनुष्ठान करना आरंभ कर दीजिए। नारायण।